आधा, एक-चौथाई और तीन-चौथाई का अर्थ भाग दो। Meaning of half, one fourth and three fourth, part two. आज आप जानेंगे कि आधा और चौथाई को कैसे जोड़ा जाता है। नेहा आज बहुत खुश है क्योंकि वो आज अपने मम्मी पापा के साथ पिकनिक मनाने के लिए आई हुई है। नेहा के मम्मी खाने के साथ साथ संतरे भी लाई हैं। नेहा सोचती है कि वो इतने सारे संतरे कैसे खा पाएगी। वह मम्मी से पूछती है कि इतने सारे संतरे किसके लिए हैं? मम्मी ने उसे बताया कि ये सभी संतरे तीन लोगों के लिए हैं, नेहा के लिए, मम्मी के लिए और पापा के लिए। मम्मी ने नेहा से कहा कि वो अपनी मर्जी से संतरों को तीनों लोगों में बांट दे। वो मम्मी को बताती है कि वो आधे संतरे पापा को देगी, आधे संतरे खुद रखेगी और आधे संतरे मम्मी को देगी। इस वीडियो को रोककर सोचिए कि क्या संतरों को तीन लोगों में आधा आधा बांटा जा सकता है। हमारे पास कुल आठ संतरे हैं। आठ संतरों के आधे हुए चार संतरे। पापा को चार संतरे दे देते हैं, मम्मी को भी चार संतरे दे देते हैं। अरे ये क्या, नेहा के लिए तो संतरे बचे ही नहीं। ऐसा क्यों हुआ? संतरों की आधी संख्या को दो बार जोड़ने पर उत्तर कुल संख्या आता है। इसलिए किसी भी आकृति या वस्तु के ज्यादा से ज्यादा दो ही आधे हिस्से हो सकते हैं। पर नेहा की समस्या तो वही रही। आखिर इन संतरों को किस तरह बांटा जाए? नेहा ने मम्मी से पूछा। मम्मी ने नेहा को बताया कि वह इन संतरों में से आधे संतरे पापा को देगी, चौथाई संतरे अपने पास रखेगी और बचे हुए संतरे नेहा को देंगी। क्या आप बता सकते हैं कि नेहा को कितने संतरे मिलेंगे? नेहा को कितने संतरे मिलेंगे उसका पता लगाने के लिए हमें पहले यह पता लगाना होगा कि मम्मी और पापा को कुल कितने संतरे मिलेंगे। यानी हमें कुल संतरों की आधी और चौथाई संतरों की संख्या को जोड़ना होगा। क्या आप तैयार हैं? हमारे पास कुल आठ संतरे हैं। इनके आधे संतरे हुए चार संतरे और चौथाई होता है आधे का आधा। आधे संतरे हैं चार, तो आधे के आधे हुए दो संतरे।
इसका मतलब पापा को चार संतरे मिलेंगे और मम्मी को दो संतरे मिलेंगे। अब इन दोनों को जोड़ देते हैं। उत्तर आया छह संतरे, यानी छह संतरे मम्मी पापा के लिए हैं। तो फिर नेहा को कितने संतरे मिल रहे हैं? बिल्कुल सही बताया आपने, नेहा को दो संतरे मिल रहे हैं। नेहा ने यह पता लगा लिया है कि आधे संतरे और चौथाई संतरे को जोड़ने पर कितने संतरे आएंगे। पर अगर उसको ये बताना हो कि मम्मी पापा के हिस्से में कुल संतरों का कितना हिस्सा आया तो वो कैसे बताएगी? क्या आप ये पता लगाने में नेहा की मदद कर सकते हैं कि मम्मी पापा को संतरे का कितना हिस्सा मिला? देखिए, पापा को हमने कुल संतरों का आधा भाग दिया। अगर इस आधे भाग को भी आधा आधा कर दें तो दो एक चौथाई भाग मिल जाएंगे। मम्मी के पास तो पहले से ही कुल संतरों का एक चौथाई हिस्सा है। इसका मतलब मम्मी पापा के पास कुल संतरों का तीन चौथाई हिस्सा है। अब नेहा और भी खुश है क्योंकि अब वह वस्तुओं के आधे और चौथाई भाग को जोड़ सकती है। नेहा तो सीख गई। अब आप भी कोशिश कीजिए। आप एक मीटर के आधे और एक चौथाई भाग को जोड़कर पता लगाइए कि वो कितने सेंटीमीटर होगा। आज आपने सीखा आधा, चौथाई और तीन चौथाई को कैसे जोड़ा जाता है। किसी वस्तु का आधा, चौथाई और तीन चौथाई कैसे पता लगाया जा सकता है।